शुबो दे बच्चों नाराणा लगल क्लासस में आप लोग का स्वालित है कबीर की साखिया नामक पार्ट से समंदित आप लोग को जो आसेलमेट दिया गया है उसके उतरों की चर्चा में आज करने वाला हूँ निपनी विखीत परशन का संदर्ब सहिर भाव लिखिए आवत गारी एक है उल्टन होई अनेक कह कबीर नहीं उतर्टिये वही एक की एक तो इसको उतर है संदर्ब प्रस्तुत दोहा हमारी पार्टी पुस्तक के कबीर की साखिया नाम कविता पार्ट से लिया गया है इसके कभी कबीर दास जी हैं कबीर दास जी भक्ति काल के बिर्बुन भक्ति धारा के कभी है भाव कबीर कहते हैं कि जब कोई विक्ति हमें एक गाली देता है और हम उसके जवाब में पलटकर गाली देते हैं तो ये गाली की संख्या अनेक में बदल जाती है यदि हमें कोई गाली दे और हम उसका उत्तर मौन रहकर दे तो गाली की संख्या ये खी रहती है अतह किसी के बुरा भला कहने पर या गाली देने पर उसके उत्तर में मौन रहना ही उत्तम है तो विशेश्ट सुनिए बच्चों गाली का प्रत्युत्तर मौन रहकर देना ही सावत्तम है गर्व का त्याग करना चाहिए कोई हमें अपशब्द कहता है, तो हमें मौव रहना चाहिए भचों, हम भी उसके प्रत्वत्तर में अपशब्द कहेंगे, गाली देंगे, तो उसकी संख्या बढ़ती है, यह हमारे महत्व को कम करती है भचों, और हमें गर्म को ठ्याग देना चाहिए दूसरा प्रश्ण है तल्वार का महत्व होता है मौ, मियान का नहीं मुक्तु उदाहरंड से कवीर क्या कहना चाते है तो उत्तर है तल्वार का महत्व होता है मियान का नहीं इस उदाहरंड से कवीर ये कहना चाते है कि व्यक्ति के गुन और ग्यान का महत्व होता है उसकी जाती का महत्व नहीं होता जिस प्रकार तलवार के गुन के कारण उसका महत्व होता है उसकी म्यान को कोई नहीं पूचता अर्था तलवार की जो धार होती है उसको ही देखता है कोई भी इसके ब्यान को कोई भी नहीं देखता ठीके वाइचों, तो ये रहे आज के आसेनमेट को उत्तर वाइचों, धन्यवास